गोड बॉर्निंग फ्रेंड्स कर दिखा कुछ ऐसा कि दुनिया बनना चाहे तुम जैसा आए नए साल की शुरुवात दोहजार चौविस की शुरुवात प्रेम और सुप्रीम पावर की डिवाइन डारेक्शन से शुरू करते हैं आपका हर कदम आशीरवात से जगमक आएग जो लोग अमीर हैं उन्हें इस बात के चंता रहती है कि कहां सेव या इंवेस्ट करें दूसरी और जो लोग गरीब होते हैं उन्हें किसी अमीर व्यक्ति को देखकर हमेशा बुरा लगता है जिन लोगों के पास नौकरी है वो खुश नहीं है क्योंकि उनकी नौकरी अच् वो दुखी है क्योंकि उनके पास कमाने का कोई रास्ता नहीं है दोस्तों किसके जीवन में समस्याइं नहीं होती हैं मुझे एक एकसा व्यक्ति बता दें जिसके पास कोई समस्या ना हो हर किसी के जीवन में कोई न कोई समस्याइं होती हैं हमारे सामने आने वाले अधिकान समस्याओं को हम बिना किशी परशानी के हल करने में सक्षम होते हैं। हम या तो दुरंत समाधान लेकर आते हैं अपनी लाइफ में या किसी भी प्रकार की रहनीतिका उप्योग करते हैं जो अतीत में हमारे लिए अच्छे काम करती आई है। क्या आप हैं कि जीवन के समस्याओं को कैसे हल किया जाए। निश्चे ही जीवन के समस्याओं से भरा होता है और वास्ता में ये इतनी समस्याओं से भरा हुआ है कि कभी कभी ऐसा लगता है जैसे एक समस्या को हल करने से एक नई समस्या पैदा हो गई Am I right my dear friends? लेकिन समस्या होना जीवन का एक आवश्यक हिस्सा है उस सुप्रीम क्रेटर के साथ अपने अटूद बंदन को मजबूत करने का उनकी blessings आपके belief system को empower करती है हर जगा ईश्वर में शक्ती खोजे सब कुछ एक है सब को जुड़ा हुआ है एक अफसर एक व्यक्ती से जुड़ा होता है यदि आप किसी अफसर की तलाश में है तो आप वास्तव में जिस चीज की तलाश कर रहे है वो एक व्यक्ती है दा यूनिवर्सल पावर अर्ज है जीवन की सुभा में मैं इश्वर को गले लगाता हूँ प्रेम से मंगदशक कदम एक डैविय कृपा आपके लिए हर स्तान पर एक निरंतर प्रकास्थम यदि आप अपने जीवन को बदलना चाहते हैं तो भ्रमांड ऐसा करने के लिए सही जानकारी भेजेगा जो आपके जीवन कारियों के अनुरूप होगी और जब आप वास्तब में कुछ चाहते हैं तो सारी काइनात उसे हासिल करने में आपकी मदद करने में जुट जाती है माइडे फ्रेंट्स आज की रिलेटेबल स्टोरी पसंद आए तो फीडबेक जरूर शेयर करें और स्टोरी को ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करें स्टोरी आफ ए मैन विद नाइंटीन होर्सिस एक बार एक गाउं में एक बहुत अमीर आदमी था उसके पास उननिस घोड़े थे जो वो व्यक्ती मरा तो उससे पहले उसने एक वसीयत बनाई और उसमें अपनी सारी संपती बांट दी वसीयत में लिखा था मेरे पास जो घोड़े हैं उसका आदा हिस्सा के घोड़े मेरे बेटे को मिलेंगे चोता हिस्सा गौण के पुजारी को जाना चाहिए और मेरे पास जो घोड़े हैं उसका पांचमा हिस्सा मेरे नौकर को जाना चाहिए वसीयत लिखकर वो व्यक्ती मर गया गौण के लोगों ने जब वो वसीयत को पढ़ा तो सभी अपना सर्क हो जाते रहे किसी को समझ नहीं आ रहा था 19 गोड़े आदे गोड़े बेटों को मिलने चाहिए साड़े नो गोड़े क्या कैसे बांटेंगे एक चोताई गोड़े ये बटवारा कैसे संभव होगा सब के मन में ये सवाल थे सभी गोड़े सोच में पड़ गे वो एक उस गोड़ों को उस अनुपात में बांटने में सक्षम नहीं थे तभी एक अत्यंत बुद्धिमान व्यक्ती संथ गोड़े पर सवार होकर आए उन्होंने कहा कि मैं तुमारी समस्या का समाधान बटाऊंगा तुम 19 गोड़ों को चोथाई, पांचवा और आदे में बांटना चाते हो बहुत सरुल है एक गाववाला बोला क्या तुम पागल होगे हो कैसे 19 गोड़ों को आदे आदे में बांट दे सकते हो संथ गोड़े से उतरे और फिर उन्होंने 19 गोड़ों के साथ अपना गोड़ा भी रख दिया जिससे 20 गोड़े होगे अब 20 गोड़ों का आदा कितना हुआ माइडिया फ्रेंड्स 10 10 जो बेटे को जाते हैं 20 का एक चोथाई 1 फोर्थ चोथाई हिस्सा यानि 5 गोड़े जो गोड़ों के पोजारी को जाते हैं और 20 का एक बटा पांच पांचमा हिस्सा चार हुए जो नौकर को जाते हैं 10 प्लस 5 प्लस 4 19 गोड़े इस तरह उस विद्वान संत ने 19 गोड़ों को बाढ़ गए और संत ने अपना गोड़ा वापस लिया और वहां से चले दे समाधान भहुत सरल है हमारे जीवन में कई समस्याएं है 19 समस्याएं भगवान को जोड़े तो 20 मी हो जाती है श्री कृष्ण हो श्री राम हो भगवान शिव हो वाहे गुरु हो अल्ला हो जिसको आप मानते हो अपने जीवन में जोड़े सब कुछ चारू रूप से चलना लगेगा काम करेगा यही प्रमान है माई ये फ्रेंट्स हम सब के पास 19 घोड़े होते हैं कौन-कौन से 5 सेंस ओर्गन्स हम जानते हैं 5 ओर्गन्स ऑफ एक्षन 5 प्रानाज प्राना, अपाना, उदना, फ्याना और समाना और पांच अंतकरन इंटर्नल डायलोग्स जहां हम चार आवाजे सुनते हैं हमारे माइंड में मानस, चित, बुद्धी, एहंकार इश्वर के सिद्धान्त को अपने दैनिक जीवन में शामिल करें और समस्याओं को गाइब होता देखें बरफ की तरह जो उश्मा अंथा भाप के रूप में वास्पित होकर गाइब हो जाती है और हम अपने दैनिक जीवन में भगवान के नाम को कैसे जोड़ें प्रेयर्स के मात्ते हम से सच्चे प्रेयम और समर्पन के साथ माइडियो फ्रेंड्स आपका बिलीफ करांती ला सकता है लेकिन इसमें सच्चे प्रेयम और भक्ती के प्रवेश के बिना ये पानी में नाव कितरा होगी बिना पानी के नाव पानी में तेरती नाव को धकेलना तो कठिन नहीं है लेकिन उस पानी को सुखी भूमी पर खीचना अत्यंत कठिन है चुनौतियों को अफसर में बदलने माईडियो फ्रेंड्स समस्याओं का समधान के सफलता के लिए छे चरण, जिम्मेदारी ले चुनौतियों को विकास के रूप में सुविकार करें बहने बनाने से बचें जीवन द्वारा दिये गए सबक को पहचाने धारनाओं से बचें, नमबर टू अतीद से सीखें, लेकिन नई सभावनों के लिए खुले रहें जो पहले काम करता था, वो अब समधान नहीं हो सकता स्तरक और अनकूलन शीन रहे, अड़ेप्ट करें नमबर तीन, समस्याओं को प्रश्णों में बदले ये द्रिश्टिकोन संभावनाओं को आमंतरित करता है और समधान को प्रोसाहित करता है questions are answers, विकल्पों के परिपेक्षा की तलाश में रहें विविद द्रिश्टिकोन अपनाएं अपनी लाइफ में और दूसरों से feedback लें, उनसे जाने, आपको solutions मिलेंगे चित्रों में सोचें, नमबर पांच डूडल, mind map और रिखाओं के माध्यम से द्रिश्टी सोच का उपयोग करे, use creativity जितना creative होंगे उतना समाधान, समस्याओं पर विचार करे विचारों को पन अपने दे अपने अंदर, अपनी कल्पनाओं में प्रकट होने दे बदने और विस्तार करने का मौका दे उनको, बढ़ने का अदमा का दे उनको यह वो कदम है माई डिया फ्रेंट्स, जो आपकी जीवन की समस्याओं को हल करने के लिए उठाने होंगे यह बिल्कुल full proof formula है, इस छे चरणों में उपयोग करने से आपको निश्चित रूप से अपने जीवन की समस्याओं से कहीं अधिक प्रभावी डंग से निपटने में मदद मिल सकती है माई डिया फ्रेंट्स, कहानी और आज की learnings उमीद करेंगे आपको पसंद आई होंगी, आप अपने share करें feedbacks और दोस्तों मित्रों में ये कहानी को जरूर share करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों का फाइदा हो, हम यूँ ही मिलते रहेंगे नए साल की आगाज story के साथ, learning के साथ, उमीद करेंगे आपको ये सफर पसंद आया होगा, यूँ ही मिलते रहेंगे साल के 365 दिनों में, यानि हम मिलेंगे दुबारा और नए इस रूपे, नई topic पे, नए story पर काम भी करेंगे, thank you my dear friends, wish you wealth.